हमारे साथ हैं बीपीएससी के चेयरमैन अतुल प्रसाद और एक बार फिर से परीक्षा की तिथि जो है वो घोषित हो गई है और जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है। क्या कुछ खास है हम जानते हैं, किस तरीके से क्या कुछ अब परीक्षा को लेकर निर्धारित हुआ है?
देखिए, पिछले बार से थोड़े से हम लोगों ने कुछ परिवर्तन किया है। जैसे पिछले बार दो दिन लोगों को परीक्षा देना पड़ा क्योंकि भाषा की परीक्षा अलग हो रही थी, अलग दिन हो रही थी। इस बार हम लोगों ने भाषा को और मुख्य पेपर को एक साथ जोड़ करके 120 प्लस 30, मतलब भाषा के लिए 30 क्वेश्चंस इसी में जोड़ करके 150 क्वेश्चंस का एक दिन का एक शिफ्ट में उनकी परीक्षा हो जाएगी और ढाई घंटे की परीक्षा होगी। नेगेटिव मार्किंग पिछले बार की तरह नहीं रहेगा इस बार भी। और हम लोग का प्रयास रहेगा कि अभ्यर्थी को जो सेंटर्स भी जैसे मिले, जैसे पिछले बार दिया गया था उसी तरीके से दिया जाएगा। तो हम लोग भी इस बार ज़्यादा तैयार हैं, लेकिन एक बात अभ्यर्थी लोगों को भी समझना होगा कि पिछले बार उन लोगों के स्तर से कई गलतियां की गई थी, आवेदन पत्र में कई त्रुटियां रह गई थी, उनके दस्तावेजों में कई त्रुटियां रह गई थी, बार बार उन्होंने अवसर मांगा, हम लोगों ने अवसर दिया भी। इस बार वैसा नहीं होगा। इस बार हम लोग जो कट ऑफ डेट लास्ट दे रहे हैं उस तारीख तक जो भी त्रुटि का सुधार करना है कर लें। एक बार जब जमा कर देंगे उसके बाद हम लोग उसमें त्रुटि सुधार का कोई अवसर नहीं देंगे।
एक बार ज़रा बता दें हमारे दर्शकों को और जो अभ्यर्थी हैं उनको भी बात चला जाए, कब से कब तक ये पूरा मौका है?
देखिए, हम लोगों ने जो डेट दिया है वो डेट है निबंधन एवं भुगतान प्रारंभ करने की तिथि पाँच से, मतलब पाँच से लेकर के चौदह नवंबर तक वो निबंधन और शुल्क भुगतान कर सकते हैं। विलंब के लिए तीन दिन का टाइम और देना और सत्रह तारीख का टाइम रहेगा। और उसके बाद चूँकि पिछले बार उन लोगों ने कहा था कि हमें डॉक्यूमेंट अपलोड करने में काफ़ी कठिनाई हो रही थी वगैरह वगैरह, इसलिए हम लोगों ने उसके लिए अतिरिक्त समय दे दिया। तो आप वो अपने आवेदन के साथ अपना डॉक्यूमेंट भी डाल सकते हैं दस तारीख से लेकर पच्चीस तारीख तक। लेकिन ये ध्यान रहे कि इसके बाद कोई एक्स्ट्रा टाइम नहीं दिएगा, दिया जाएगा उनको।
और प्रधानाध्यापक को लेके किस तरीके से कितना पद है और उसके लिए क्या है?
कल्याण विभाग का वो पद है, इकतीस पद है, और उसमें थोड़ा सा परिवर्तन है शिक्षा विभाग से कि इसमें प्रधानाध्यापक के लिए एस टी ई टी की आवश्यकता नहीं है, लेकिन इसमें अनुभव की आवश्यकता है, तो वो उसी के हिसाब से चलेगा।
तो यदि देखा जाए इसमें तो बाकी चीज़ें जो है पूर्ववत है, एक पैटर्न जो है उसमें बदलाव हो गया सहूलियत के लिए और साथ ही साथ कम समय में बेहतर होंगे, जो परीक्षार्थी हैं उन्हें भी फ़ायदा होगा। और भी इसमें कुछ
बिल्कुल बिल्कुल मेरा यही कहना है उनसे कि इधर उधर के बहकावे में नहीं है, अपना दिमाग लगाएं और उसमें अपना पढ़ाई में रखें, मन लगाएं। और मुझे पूरी उम्मीद है कि जैसे पिछले बार की तरह ही हम लोग इस बार भी समय के सीमा के अंदर ही सब काम करेंगे। परीक्षा भी साफ़ सुथरे तरीके से ली जाएगी, बायोमेट्रिक का भरपूर इस्तेमाल किया जाएगा, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा।
और हम साफ़ सुथरी परीक्षा देंगे और हम उम्मीद करते हैं कि अभ्यर्थी भी अब साफ़ सुथरे तरीके से एग्ज़ाम दें अपना।
तकनीकी तौर पे भी कुछ बदलाव होंगे एडमिट कार्ड को लेके या बाकी चीज़ें जो व्यवहार में कुछ अगर ऐसा कुछ संज्ञान में आया हो इसको लेके?
ओएमआर पिछले बार क्या हुआ कि अभ्यर्थीगण ओएमआर शीट में कई प्रकार की गलतियाँ की है, रोल नंबर की गलती की है, सीरीज़ की गलती की है, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की गलती की है। इस बार हम लोग रोल नंबर तो खैर उनको भरना ही होगा, इस गलती के लिए हम लोग इस बार कोई मतलब कंसिडरेशन नहीं होगा, इन द सेंस कि अगर वो गलती करते हैं और हमारा सिस्टम नहीं पकड़ पाता है तो उनका लॉस हो जाएगा उसमें। तो इसलिए हम लोग उनसे भी कहेंगे कि वो सतर्क रहें और हम बेशक प्रयास करेंगे कि ओएमआर शीट में हम वैसी प्रविष्टियाँ लें ही नहीं जो वो अपने आवेदन के समय दे चुके हैं। जैसे अगर वो अपने आवेदन के समय में भाषा का या सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का अपना जो आवेदन में भरे हैं, वही सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन या वही भाषा उनको लेना होगा वहाँ पर, और उसके लिए हम कोई एंट्री ओएमआर शीट में नहीं करने देंगे उनको, क्योंकि जब वहाँ एंट्री करते हैं तो आवेदन में कुछ और और वहाँ कुछ और, उसी में गलती होती है। लेकिन उनको याद रहे कि उन्होंने कौन सा कॉम्बिनेशन, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चुना है, उसके लिए हम उनके एडमिट कार्ड में उसको प्रिंट कर देंगे ताकि उनको याद रहे कि भाई वही एडमिट वही है और उसी के हिसाब से अपना वो परीक्षा देते हैं अपना।
तो भाषा पास करना जरूरी होगा और जो मेधा सूची है वो सामान्य ज्ञान और विषय जो है वो
भाषा बिल्कुल उनका क्वालिफाइंग नेचर का होगा और वो पास करना होगा। और टाई ब्रेकर कंडीशन हम लोगों ने थोड़ा चेंज किया है। टाई ब्रेकर कंडीशन जो होगा वो उसी तरीके से general studies and main paper को जोड़ करके होगा, और उसमें अगर एक समान आ गया तो मेन पेपर में जो होगा वो फर्स्ट टाई ब्रेकर होगा। मेन पेपर में भी अगर समान नंबर हो गया तो क्वालिफाइंग पेपर में जितना इस सेक्शन में मतलब कितना नंबर आया होगा उस पर टाई ब्रेकर टू होगा वो, और टाई ब्रेकर थ्री जो होगा वो डेट ऑफ बर्थ, और टाई ब्रेकर फोर जो होगा वो उसका नाम अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में।
बहुत धन्यवाद। तो बीपीएससी के चेयरमैन अतुल प्रसाद बता रहे हैं कि किस तरीके से कुछ पैटर्न में बदलाव हुए हैं और बहुत ही प्रतिबद्धता के साथ इस बार फिर से और बहुत ही रिकॉर्ड समय सीमा में परिणाम जो है वो भी दिए जाएंगे। और द्वितीय चरण शिक्षक बहाली जो प्रतियोगिता परीक्षा है बीपीएससी के द्वारा इसके समय की घोषणा कर दी गई है कि किस तरीके से फॉर्म भरना है और क्या कुछ एहतियात बरतने हैं। और साथ ही साथ ये भी कह रहे हैं कि परीक्षार्थी जो है अभ्यर्थी वो पूरी तैयारी करें और मनोयोग से इसमें शामिल हों। कैमरामैन अभिषेक के साथ रजनीश, जी मीडिया, पटना।